चिल्ड्रन, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे the elephant nose. ये हमारा क्लास थ्री का इंग्लिश वर्कबुक है, सॉरी क्लास टू का, और इसमें हम लोग इंग्लिश का चैप्टर को पढ़ने वाले हैं। चैप्टर सेवन आपको पढ़ा दिया गया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ होगा और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका क्वेश्चन आंसर भी आपको मिल जाएगा। सो, आज हम लोग समझेंगे the elephant nose का स्टोरी को, कि ये इसका जो नोज़ है, जैसे आपको दिख रहा होगा elephant का तो ऐसा नोज़ होता नहीं है, उसका क्या होता है, ट्रंक होता है, ठीक है, जिसको हम लोग हिंदी में सूंड बोलते हैं, that okay. तो ट्रंक इसका तो अभी हमको दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसका ट्रंक कहाँ गया? अब इस स्टोरी में उसी चीज़ के बारे में बताया गया है, ठीक है ना। इसका इतना छोटा छोटा तो नोज़ होते नहीं है एलिफेंट्स के। तो चलिए देख लेते हैं आखिर इस चैप्टर में क्या दिया हुआ है कि इसका इतना छोटा छोटा नोज़ है और कैसे क्या है। देखो, long ago elephant did not have trunks, मतलब कि बहुत पहले बहुत पहले एलिफेंट्स के पास ट्रंक नहीं होते थे। जो इनका जो लंबा सा नोज़ होता है ना, जिसको हम लोग ट्रंक बोलते हैं, वो नहीं नहीं होते थे, ठीक है। इनके पास शॉर्ट नोज़ जैसा आपको दिखाई दे रहा है इसी तरह से होता था और राउंड होता था, गोला टाइप में होता था, ठीक है। At that time very little elephant lived with his family in Africa. उस समय एक बहुत छोटा हाथी, ठीक है, वो अपने फैमिली के साथ रहते थे। उनके फैमिली में सारे लोग थे, कैसे हम लोग का फैमिली में मम्मी पापा सिस्टर भाई बहन सारे लोग रहते हैं ना, उसी तरह से तो <clears throat> इस फैमिली में भी सारे लोग रहते थे। और यहाँ पे कहाँ पे रहते थे इन लोग? Africa में रहते थे। The little elephant asks questions about everything. और जो Little Elephant था ना, जो सबसे छोटा elephant था, वो क्या बहुत सारे क्वेश्चंस को पूछते रहता था हमेशा। कैसे होते बच्चे लोग क्वेश्चन हमेशा पूछते रहते, आप लोग भी पूछते रहते हो, उसी तरह से ये भी Little Elephant क्वेश्चन पूछता था। Little Elephant पहले ऑस्ट्रिच, ये जो ऑस्ट्रिच है इससे पूछता है, what do your tail feathers grow this way. बोल रहा है कि आपका जो पूंछ है ऐसे इस वे में क्यों मतलब कि ग्रो करता है, ऐसे कैसे बढ़ता है आपका जो पंख वगैरह है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन पूछता है। तो ऑस्ट्रिच बोलता है ओ little elephant go on your way, मतलब कि ये आंसर नहीं करता है, बोलता है कि अरे लिटिल, कैसे बच्चे लोग बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं तो हम लोग रिप्लाई नहीं देते हैं, क्योंकि उन लोग क्या है कि बहुत सिली क्वेश्चन पूछते हैं, बिना मतलब का भी क्वेश्चन पूछते हैं। तो इसीलिए ये भी गुस्सा में बोला कि ओ Little Elephant तुम अपने रास्ते जाओ, मेरे से बात मत करो ऐसे। फिर Little Elephant giraffe से, giraffe के पास जाता है, giraffe के पास जाकर पूछता है कि आपके पास स्पोर्ट्स क्यों है। स्पोर्ट्स मतलब giraffe के पास होता है ना इस तरीक़ा से स्पोर्ट्स, गोला गोला, ठीक है, ऐसे राउंड राउंड इस तरीक़ा से giraffe के पास। तो ये पूछता है कि आपके पास ऐसे स्पोर्ट्स क्यों है। तो giraffe बोलता है कि क्या सिली क्वेश्चन पूछती हो यंग elephant, ऐसे अभी गुस्सा हो जाता है। फिर Little Elephant <clears throat> Little Elephant क्या पूछती है, what does the crocodile eat for dinner. अब फिर Little Elephant पूछती है कि <clears throat> इससे बर्ड से कि जो crocodile होते हैं वो डिनर में क्या खाते हैं। बर्ड, बर्ड रिप्लाई करती है कि तुम बहुत सारे क्वेश्चंस करती हो, तुम रिवर के पास जाओ, रिवर के नज़दीक के पास जाओ, वहाँ पे तुमको वो मिल जाएगा crocodile. ठीक, Little Elephant had never seen a crocodile before but off he went to find one. Little Elephant है कभी crocodile को देखा नहीं था, कभी भी नहीं देखा था, तो उसको कैसे पता चलेगा कौन crocodile है, लेकिन फिर भी वो चली जाती है खोजने। उसके बाद क्या है कि वो कहाँ रिवर के पास जाती है, फिर वहाँ पे जाती है तो वहाँ पे एक he tripped over a log but the log turn out to be wily crocodile himself. फिर वहाँ पे जाने के बाद इसको एक दिखाई देता है लकड़ी, ये सब ऐसा दिखाई देता है, ठीक है। उसके बाद फिर कुछ देर बाद ये crocodile निकलता है वहाँ से, जैसे आप देख रहे हो पिक्चर में, ठीक है। अब निकलने के बाद Little Elephant इसी, इसी से पूछती है, crocodile से ही पूछती है। क्या पूछता है, let's see. Excuse me, have you seen crocodile around here. क्या तुमने यहाँ पे अगल बगल crocodile को देखा है? crocodile से ही पूछती है, क्या तुमने crocodile को देखा है? तो crocodile बोलता है कि मैं ही crocodile हूँ। What do you want, तुमको क्या चाहिए? Little Elephant, really I have been looking for you, बोल रहा है कि मैं तुम्ही को ढूंढ रही थी। Will you please tell me what you eat for dinner, बोल रहा है कि क्या तुम मुझे बता सकते हो कि तुम डिनर में क्या खाते हो। crocodile बोलता है come here little one, I will whisper the answer in your ear. Ear बोल रहा है कि तुम मेरे नज़दीक आओ, मैं आंसर तुमको बताऊंगा कि मैं डिनर में क्या खाता हूँ, वो तुम्हारे कानों में बताऊंगा, ठीक है। और ऐसा क्यों बोल रहे हैं आप लोग भी समझ रहे होंगे, क्योंकि crocodile को elephant उसके पास जाती, नज़दीक जाती है और टूथी माउथ रहता है उसका, चारों तरफ उसका मुंह में पूरा दांत ही रहता है crocodile का, जैसा आप देखते हो पिक्चर में। और crocodile उसके पास जाती है तो उसको पकड़ लेता है और उसका नोज़ को पकड़ लेता है। crocodile जैसा है ना, ये इसका नोज़ है, इसका नोज़ को ही पकड़ लेता है। और पकड़ने के बाद crocodile क्या करता है, बोल रहा है कि I think I will eat a little elephant for dinner today. अब ये बताता है कि I think मैं आज डिनर के, डिनर पे तुम्हें खाऊंगा, ये जो डायरेक्ट के बोल देता है। तो Little Elephant क्या बोलता है कि let go the that, मुझे जाने दो, मुझे दर्द हो रहा है ऐसे, क्योंकि इसका नोज़ पकड़ा तो दर्द तो किसी को। A snake heard little elephant holler, he stopped to see what the matter was. एक वहाँ बगल में snake था, एक सांप भी था बगल में, और सांप सारा बात को सुन रहा था और देखता है कि आखिर क्या मैटर है वहाँ पे। सुनने के बाद फिर जो Little Elephant को बोलता है कि मैंने देखा तुम, तुमको, तुम खुद से ही अपने आप को दिक्कत में डाले हो, क्योंकि यही गई थी वहाँ पूछने, बगल में नज़दीक गई तो crocodile तो पकड़ ही लेगा, इसलिए बोला है कि तुमको जितना ताकत है अपने आप को पीछे खींचो, नहीं तो वो क्या करेगा, तुमको ड्रैग करके रिवर में ले जाएगा, खींच करो रिवर में ले जाएगा और फिर तुमको मार डालेगा, तुमको खा जाएगा पूरी तरह से।
Little Elephant के पास जितना ताकत था, ताकत लगाकर अपने आप को खींचता है और he pulled so hard that nose began to stretch, और इतना खींचता है कि उसका जो नोज़ है वो पूरा स्ट्रेच हो जाता है। देखो कैसे खींचा जाता है, पूरा लंबा हो गया ना। और snake भी क्या करता है, Little Elephant को खींचता है। देखो कैसे snake भी बचाने की कोशिश करता है, तो snake भी जितना ताकत होता है वो भी उतना खींचता है। Crocodile pull hard on the elephant nose, और crocodile क्या करता है, elephant का नाक को एकदम हार्डली खींचता है। Little Elephant क्या करता है, अपना नाक, नाक को भी वो भी खींचता है। दोनों snake भी उसको खींचता है, Little Elephant भी पूरा स्ट्रॉन्गर। तो क्या होता है कि स्नैक्स और Little Elephant दोनों स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, दोनों साथ में मिल गया तो crocodile से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गया। अब उसके बाद वो खींच कर फाइनली crocodile को उससे बच जाता है। तो फिर Little Elephant बोलता है कि उसको, इसको Little Elephant बच जाता है उससे, crocodile से बच जाता है। और बचने के बाद फिर क्या है कि उसका नो, जो नोज़ है ना वो पाँच फीट लंबा हो जाता है, पाँच फीट लंबा हो जाता है। अब Little Elephant किसको बोल रहा है, क्योंकि वो खींचा, खिंचा रहा था उसका नोज़, इसलिए पाँच फीट लंबा हो गया। अब ये crocodile, अ, snake को बोलता है कि thank you snake, तुमने मेरा जान बचा लिया। और ये बोलता है कि जब मैं यहीं बैठूंगा कुछ देर तक, क्योंकि मेरा जो नोज़ है ये लंबा हो गया है, मैं ऐसे में घर जाऊंगा तो सब मुझे बोलेंगे कि ये क्या है, इसलिए मैं यहीं बैठता हूँ कि जब तक मेरा नाक सिकुड़ कर फिर से जैसा पहले जैसा हो जाए तब तक मैं यहीं रहूँगा। तो वहीं रहता है। लेकिन नोज़ जो होता है उसका श्रिंक नहीं होता है, पहले जैसा नहीं होता है, वो लंबा ही रहता है। Crocodile had pulled into a long trunk. At first little elephant was sad, और स्टार्टिंग में उसका लॉन्ग ट्रंक के कारण क्या था कि वो स्टार्टिंग में सैड था, ठीक है। But soon he found out many of his nose new nose, लेकिन वो देखता है और उसके बाद उसका देखता है कि उसका जो लंबा नोज़ होने के कारण उसका बहुत ज़्यादा यूजेस हो रहा था। मतलब कि ये जो जिसको हम लोग ट्रंक बोलते हैं elephant का, इसके कारण ये देखा कि इससे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जा सकता है लंबा नोज़ होने के कारण। वो that fly on my soldier flew when I hit with my trunk, बोल रहा है कि जैसे कि कोई भी सोल्जर पे <clears throat> कोई भी बैठ रहा बर्ड्स वगैरह तो अपना ट्रंक से आराम से पीछे मारकर हिट करके भगा दे। फिर snake करता है कि you could not have done that with the short nose, बोल रहा है कि ये चीज़ तुम अपने शॉर्ट नोज़ से नहीं कर सकते थे। नोज़ भी बोलता है कि हाँ अच्छा है, इससे तुम भगा भी ले रहे हो। Little Elephant बोलते हैं कि I can eat a bit of bunch grass without bending down, watch me scoop up school mud and blow my head. यही बोल रहा है कि अब क्या कर सकते हैं, पहले क्या था कि वो बैठ कर ग्रास वगैरह वो खाती थी, अब है कि बिना बैठे वो आराम से अपना ट्रंक से ही ले लेकर ईज़िली खा लेती है और कोई भी चीज़ को ईज़िली वो कैरी कर ले रही है, ठीक है। Hippo you could not have done the with the short nose, फिर बोल रहा है कि ये, ये, ये सब तुम शॉर्ट नोज से नहीं कर सकती थी, लॉन्ग नोज के कारण ऐसा हो रहा है।
Little elephant went हम home happily swinging his new trunk. और जो Little Elephant था खुशी खुशी अपना घर वापस लौटता है अपने न्यू ट्रंक से, न्यू नोज से। अब फादर उसके जो elephant थे, जो फादर elephant था, वो बोलता है कि तुम्हारा लॉन्ग नोज़ कैसे हो गया, कहाँ से लॉन्ग नोज़ आ गया, ठीक है। तो Little Elephant बोल रहा है कि I got it from crocodile, बोल रहा है कि मुझे ये crocodile से मिला है। He gave it to me to keep, ये वही मुझे दिया है रखने के लिए लॉन्ग नोज़। मदर elephant, फिर उसके elephant जो मदर थी वो बोल रही कि ये मुझे अच्छा नहीं लगा, तुम इस पर अपने आप जैसा नहीं लग रहे हो, मेरे सन जैसा नहीं लग रहे हो, तुम स्ट्रेंजर टाइप थे। फिर सिस्टर बोलती है उसकी, सिस्टर elephant, कि तुम एक अजनबी टाइप लग रहे हो, ऐसा नहीं लग रहा है कि तुम लोग हमारे फैमिली, क्योंकि सारे लोग का नोज शॉर्ट था, इसका लंबा हो गया इसके कारण। तो Little Elephant खुशी खुशी गाता है कि ये गाता है, ये जो है ना, ये एक तरह से पोएम टाइप हो गया, जैसे कि my new trunk might look strange but please do not be fooled, from picking fruits to keeping cool, my trunks is very useful tool. वही बोल रहा है कि मेरा <clears throat> ऐसा है कि अजनबी टाइप लग रहा है, लग रहा होगा, लेकिन ये बहुत अच्छा है, इससे हम फ्रूट्स वगैरह पिकअप कर सकते हैं, कोई भी चीज़ को कैरी कर सकते हैं, और जो मेरा ट्रंक है ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। When they saw his useful little elephant trunk was, जब उन लोग मदर elephant, सिस्टर elephant और फादर elephant जब देखते हैं ये सब नोज़ को कि कितना यूज़फुल है, तो सभी elephant चाहते थे कि मेरा भी नोज़ इतना ही बड़ा रहे। तो वन बाय वन करके वो रिवर के पास जाते हैं और अपना नोज़ crocodile से लंबा करवा लेते हैं। तो इसी तरह से बोला गया है कि अभी के डेट में जितने भी elephants हैं जिनका ट्रंक लॉन्ग है, वो इसी रीज़न से ऐसा हो रहा है, ठीक है। इसी यही रीज़न था कि उन लोग का जो नोज़ लंबा है, यही रीज़न है। तो I hope कि आपको स्टोरी समझ में आया होगा। सो, अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, have.